यदि आप त्योहार में ट्रेन से बिहार आ रहे हैं, या फिर बिहार से कहीं जाने का प्लान बनाया हो तो यातरी सबसे पहले तो इस खबर को जान लें, वरना टाइमिंग का लोचा हो सकता है, क्योंकि बिहार से चलने वाली गरीब रत और साउस बिहार एक्सप्रेस्ट बड़ी ट्रेनों के समय में बदलाव कर दिया गया है जरूरी खबर है क्योंकि अगर आपने समय के बारे में नहीं जाना तो हो सकता है आपको दिक्कत हो जाए इसलिए बने रहें हमारे साथ इस वीडियो के आंत तक दरजल रेलवे ने एक अक्टूबर से कई ट्रेनों के परिचालन में बदलाव किया है पटना कोलकाता गरीब रथ समेत 35 ट्रेने शनिवार से यानि की आज से बदले समय से चलेंगी इसलिए इन ट्रेनों में यात्रा करने से पहले नई समय साणी जान ले दरजल रेल मंडल में एक अक्टूबर से लागू होने वाली ट्रेनों की समय साणी में 9.25 मिनट से खुलेगी पहले इसका समय राद के 9.10 मिनट हुआ करता था इसी तरह से 155-50 पटना जैनगर इंटर सिटी अब दोपहर के 3.15 मिनट पर खुलेगी पहले इसका समय 3.25 मिनट था 11 बच कर 5 मिनट पर खुलने वाली है दानापूर मंडल में पटना जंक्षन और बातलेपुत्र इस्टेशन से 5-5 एक्सप्रेस ट्रेनों का समय में बदलाव किया गया है दानापूर इस्टेशन से 6 ट्रेन, राजिंदर नगर टर्मिनल से 3, इसलामपूर से 2 और राजगीर इस्टेशन से 1 ट्रेन का समय बदला है समय बदला है सबसे पहले तो 18621 पटना हट्या जो पुराने समय 15 बज कर 15 मिनट पर खुलती थी वो अब 15 बज कर 20 मिनट पर खुलेगी इसे प्रकार पटना कोलकाता गरीब रत जो पहले 20 बज कर 7 मिनट पर खुलती थी अब 20 बज कर 5 मिनट पर खुलेगी पटना माल्दा टाउन की बात करें तो ये जो 21 बज कर 55 मिनट पर पहले खुलती थी अब 22 बजे खुलेगी यानि की 10 बजे ठीक इसी तरह से पलामूई एक्स्प्रेस के समय में भी बदलाव किया गया है पुराना समय 20 बज कर 15 मिनट था लेकिन अब ये 20 बज कर 20 मिनट पर चलेगी राजंदर नगर टर्मिनल से ही खुलने बाली कुछ ट्रेनू के नाम और उनके बदले हुए समय के बारे में यदि बात करें तो दक्षिर बिहार एक्स्प्रेस है जो पहले 20 बज कर 25 मिनट पर चलती थी अब 20 बज कर 30 मिनट पर खुलेगी राजंदर नगर हाबडा एक्सप्रेस है जो पहले 21 बज कर 10 मिनट पर खुलती थी अब 21 बज कर 25 मिनट पर खुलेगी झाल